हिमाजन प्रदेश सहीत जिला कांगडा में प्रियटन को बढ़ावा देने के लिए प्रदेश सरकार कांगडा एपोर्ट का विस्तारी करने जा रही है जिसको लेकर जहां लोग विरोध कर रहे हैं वहीं विपक्ष इस पर राजनिती पर उतराया है धरमशाला में ये कारेकर में शिर्कत करने पहुँचे कांगडा संसदी क्षेतर के सांसद किशन कपूर ने कहा कि जब भी कोई अच्छा काम होने लगता है तो उस पर राजनिती शुरू हो जाती है जबकि कांगडा हवाई पट्टी का विस्तार परेटन से जुड़ा हुआ है उधर बेहतर परिवहन सेवा के लिए पठानकोट मंडी और शिमला धरमशाला फोल लिन का निर्मान किया जा रहा है कांगडा हवाई पट्टी की लंबाई साड़े चौदर सो मीटर के लगभग है जिसे 3,010 मीटर किया जाना प्रस्तावित है प्रदेश भर में एक मातर कांगडा ही एक ऐसी जगा है जहां एइपोर्ट के विस्तार की संभावना प्रबल है उधर सुरक्षा के लिहास से केंदर का सुरक्षा मंत्राले भी इस एपोर्ट को सुरक्षित मानता है और इसका विस्तार करवाना चाहता है जिसके लिए बकाईदा मुख्य मंत्री जैराम ठाकूर कई बार केंद्रवे रक्षा मंत्री समेट संबंधित मंत्रियों से भी बादचीत कर चुके हैं लेकिन इस एअपोर्ट के विस्तारी करण पर की जा रही ही राजनिती और लोगों का विरोध भारी पड़ता नजर आ रहा है केंदर सुरकार जहां हवाई पट्टी के बिस्तारी करन का करने का पूरा हमारे देश के परधान मंत्री जी का शिंगबाद और वो भी चाहते हैं कि यहां का हवाई पट्टी का बिस्तारी करन हो और यहां बाव सारे प्रेटक आएं जब ये विस्तारी करन हबाई पट्टी का हो जाएगा तो एक साल में हमारा तार्गेट रहेगा कि लगबग हम दस लाख लोग यहां बंचाने का प्रियास करेंगे। और जहां तक रूड का है तो रोड जो है फॉरलेंड बन रहा है पठानकोर से मंडे और सिमला से धर्मसला के लिए जो फॉरलेंड बन रहे हैं उससे भी जो आने जाने के सादन जो है।